नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम देखेंगे कि 2024 में नए पैन कार्ड के लिए कैसे अप्लाई कर सकते हैं। इस वीडियो में जो प्रोसेस मैंने आपको दिखाया है उसमें आप अपनी मर्जी की फोटोग्राफ और सिग्नेचर को भी अपलोड कर सकते हैं। 2024 में नए पैन कार्ड के लिए अप्लाई करने के लिए कुछ न्यू ऑप्शंस ऐड किए गए हैं, तो इस वीडियो में लेटेस्ट प्रोसेस के साथ मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस दिखाने वाला हूं, इसलिए वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखिएगा। और इस वीडियो को देखने के बाद जैसे ही आप अपने पैन कार्ड के लिए अप्लाई कर देंगे तो मात्र 15 दिन के अंदर जो है आपके घर तक पोस्टमैन के थ्रू आपका पैन कार्ड आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों एक नए पैन कार्ड को अप्लाई करने के लिए आपको अपने मोबाइल में या फिर लैपटॉप में गूगल में आपको टाइप करना है एनएसडीएल पैन। जैसे ही आप ये सर्च करेंगे आपके सामने फर्स्ट लिंक आएगा ऑनलाइन पैन एप्लीकेशन NSDL। आपको इस पर क्लिक करना है तो आपके सामने ऑनलाइन पैन एप्लीकेशन फॉर्म जो है ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको इस फॉर्म को फिल करना है। दोस्तों यहाँ पे जो है आपको अप्लाई ऑनलाइन के ऑप्शन को ही सेलेक्ट रहने देना है। उसके बाद आपको एप्लीकेशन टाइप में सेलेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन मिलता है new PAN Indian citizen form 49A। आपको इस पे क्लिक करना है। आपको कैटेगरी में सेलेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको इंडिविजुअल को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको अपनी एप्लीकेंट इन्फॉर्मेशन एंटर करनी है। सबसे पहले आपको अपना टाइटल सेलेक्ट कर लेना है, श्री श्रीमती कुमारी जो भी है वो आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपको अपना सरनेम एंटर करना है, यानी कि जो भी आपका लास्ट नेम है। उसके बाद आपको अपना फर्स्ट नेम एंटर करना है। उसके बाद अगर आपका मिडल नेम है तो मिडल नेम में एंटर करेंगे। उसके बाद आपको डेट ऑफ बर्थ का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पे आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ एंटर करनी है। उसके बाद आपको अपनी ईमेल आईडी एंटर करनी है। उसके बाद आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है। डिटेल्स एंटर करने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे आपको कंसेंट दे देना है इस बॉक्स को टिक करके, और नीचे आपको ये कैप्चा कोड इस बॉक्स में एंटर करना है और सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो सक्सेसफुली आपकी रिक्वेस्ट यहाँ पे रजिस्टर्ड हो जाएगी। आपको यहाँ पे एक टोकन नंबर देखने को मिल जाएगा। इस टोकन नंबर को आपको कॉपी करके अपने पास रख लेना है, क्योंकि अगर कहीं पे एरर आने की वजह से आपका एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पे आगे प्रोसेस नहीं करता है, कैंसिल हो जाता है, तो इस टोकन नंबर से आप फिर से लॉगिन करके वहीं से अपने पैन एप्लीकेशन फॉर्म को कंप्लीट कर सकते हैं। उसके बाद आपको continue with PAN application form के ऑप्शन पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे आपको 5 स्टेप्स कंप्लीट करने हैं। पहला जो स्टेप है वो है पर्सनल डिटेल्स का। यहाँ पे आपको नीचे ऑप्शन मिलेंगे तीन। यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन है submit digitally through e K Y C and e sign. दोस्तों अगर आप इस ऑप्शन को सेलेक्ट करते हैं तो आपके आधार कार्ड में जो भी आपकी फोटोग्राफ होगी वही आपके पैन कार्ड पे प्रिंट होके आएगी और यहाँ से जो है आप अपने सिग्नेचर अपलोड नहीं कर पाएंगे। और जो सेकंड वाला ऑप्शन है इसको अगर आप सेलेक्ट करते हैं तो आप अपनी मर्जी की फोटोग्राफ और सिग्नेचर को अपलोड कर सकते हैं। आपको यहाँ पे इस ऑप्शन को सेलेक्ट करने के बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पे आपको whether physical PAN card is required का ऑप्शन मिलेगा, इसे आपको येस रहने देना है। एंड उसके बाद आपको नीचे एंटर आधार लास्ट 4 डिजिट्स का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको अपने आधार के लास्ट के 4 डिजिट्स एंटर कर देने हैं। उसके बाद नेम एज पर आधार का ऑप्शन मिलेगा, तो आपके आधार कार्ड पे जो भी आपका फुल नेम है वो आप यहाँ पे एंटर कर देंगे। उसके बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पे आपकी डिटेल्स आपको देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे आपको दोस्तों अपना जेंडर जो है वो सेलेक्ट कर लेना है और नीचे स्क्रॉल डाउन करना है।
यहाँ आपसे पूछा जाएगा have you ever been known by any other name, क्या आपको किसी और नेम से भी जाना जाता है, तो आप यहाँ पे नो के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। अगर आपको जाना जाता है, अगर आपके दो नेम हैं तो यहाँ पे आप येस के ऑप्शन पे क्लिक करके अपना सेकेंडरी नेम भी यहाँ पे एंटर कर सकते हैं। उसके बाद है डिटेल्स ऑफ पेरेंट्स, आपको अपने पेरेंट्स की डिटेल्स एंटर करनी है। सबसे पहले आपको यहाँ पे अपने फादर का नेम एंटर कर देना है, अपने फादर का लास्ट नेम एंटर करेंगे, उसके बाद फर्स्ट नेम एंटर करेंगे, अगर मिडल नेम है तो मिडल में एंटर करेंगे। फादर्स नेम एंटर करने के बाद मदर्स नेम है जो कि ऑप्शनल है। दोस्तों अगर आप अपने पैन कार्ड पे अपनी मदर का नेम चाहते हैं तो आपको यहाँ पे अपनी मदर का नेम एंटर करना है एंड मदर का नेम एंटर करने के बाद आपको ऊपर येस के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अगर आप अपने पैन कार्ड पे अपने फादर्स का नेम ही चाहते हैं तो यहाँ पे आपको अपने मदर का नेम एंटर करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप सिंपल नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे और यहाँ पे आपको parents name to be printed on the PAN card का ऑप्शन मिलेगा। इसमें आपको फादर्स नेम को ही सेलेक्ट रहने देना है और नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। नेक्स्ट स्टेप आ जाएगा कॉन्टैक्ट एंड अदर डिटेल्स का। यहाँ पे आपसे सोर्स ऑफ इनकम पूछा गया है, तो जो भी आपका सोर्स ऑफ इनकम है उसे आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि अगर आप सैलरीड पर्सन है, इनकम फॉर बिजनेस करते हैं, प्रोफेशन है, तो वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। अगर आपकी कोई भी इनकम नहीं है, आप एक स्टूडेंट हैं, तो आप नो इनकम के ऑप्शन को सेलेक्ट कर लीजिए। एंड उसके बाद एड्रेस फॉर कम्युनिकेशन का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, रेजिडेंस एंड ऑफिस। अगर आप रेजिडेंस को सेलेक्ट करते हैं और अपना residence address, communication address enter करते हैं तो उसी एड्रेस पे आपका पैन कार्ड यहाँ पे डिलीवर किया जाएगा। अगर आप ऑफिस एड्रेस को सेलेक्ट करते हैं तो आप अपना ऑफिस का एड्रेस एंटर करेंगे तो वहीं पे आपका पैन कार्ड डिलीवर होगा। एंड दोस्तों हम यहाँ पे रेजिडेंस एड्रेस एंटर करेंगे, हम रेजिडेंस को सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे और यहाँ पे हमें अपना रेजिडेंस एड्रेस एंटर कर देना है। सबसे पहले आपको अपना flat, room, door, block number enter करना है। उसके बाद आपका बिल्डिंग, विलेज, प्रीमाइसेस जो भी है वो एंटर करेंगे। उसके बाद आपको अपनी road, street, lane, post office को एंटर करना है। उसके बाद आपका एरिया, लोकेलिटी, तालुका, सब डिवीजन है वो आप एंटर करेंगे। उसके बाद आपकी टाउन, सिटी, डिस्ट्रिक्ट है वो एंटर करेंगे। उसके बाद आपको कंट्री नेम में अपनी इंडिया कंट्री को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपकी स्टेट है या फिर यूनियन टेरिटरी है उसे आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आपको अपने एरिया का पिन कोड यहाँ पे एंटर कर देना है। उसके बाद आपको ऑफिस एड्रेस का ऑप्शन मिलेगा। तो दोस्तों हम यहाँ पे ऑफिस एड्रेस को एंटर नहीं करेंगे क्योंकि हमें अपने रेजिडेंस एड्रेस पे ही अपने पैन कार्ड को डिलीवर करवाना है। अगर आप ऑफिस एड्रेस एंटर करते हैं तो आपके ऑफिस एड्रेस पे आपका पैन कार्ड आपको डिलीवर हो जाएगा। दोस्तों हम यहाँ पे इसे स्किप कर देंगे एंड उसके बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे हमें telephone number and email ID details enter करनी है। सबसे पहले आपको कंट्री कोड में यहाँ पे सेलेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको टाइप करना है इंडिया, तो यहाँ पे इंडिया को आप सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आपको एरिया एसटीडी कोड को ब्लैंक छोड़ देना है और यहाँ पे आपका नंबर ऑलरेडी आ जाएगा जो कि आपने स्टार्टिंग में ऐड किया था। उसके बाद आपकी ईमेल आईडी यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। उसके बाद ऑप्शन है रिप्रेजेंटेटिव एसएसए, तो इसे आपको नो ही रहने देना है और नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा area code, AO type, range code, AO number. तो दोस्तों जो भी आपने पहले अपनी डिटेल्स एंटर की हैं, जो भी आपने अपने एड्रेस डिटेल्स एंटर की, अपना आधार नंबर एंटर किया, उसी से जो है आपकी area code, AO type, range code, AO number को उठा लिया गया है, कैप्चर कर लिया गया है।
अब यहाँ पे आपको खुद से एरिया कोड डालने की जरूरत नहीं पड़ेगी। एंड उसके बाद आप यहाँ पे नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे आपको बताया गया है कि अगर आपका एरिया कोड एओ टाइप यहाँ पे ऑटोमेटिकली फिल नहीं होता है तो ऐसे में आपको यहाँ पे अपना एओ कोड कैसे फाइंड करना है उसके लिए आप इंडियन सिटीजन्स को सेलेक्ट करेंगे, अपनी स्टेट को सेलेक्ट करेंगे, सिटी को, एरिया नेम एंटर करेंगे, उसके बाद फेच के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपकी डिटेल्स यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगी। एंड अगर आपकी एओ कोड डिटेल्स यहाँ पे ऑटोमेटिकली फिल हो चुकी है तो नीचे आपको स्क्रॉल डाउन करना है और नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट ऑप्शन आएगा डॉक्यूमेंट डिटेल्स का। यहाँ पे आप नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो सबसे पहले आपको अपने डॉक्यूमेंट्स में यहाँ पे proof of identity, proof of address, proof of date of birth का डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करना है। हम प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी में सेलेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट देखने को मिल जाएगी। दोस्तों यहाँ पे जो है आपको सबसे नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे आपको Aadhaar card issued by the unique identification authority of India को सेलेक्ट कर लेना है। एंड उसके बाद प्रूफ ऑफ एड्रेस में भी आप अपने Aadhar Card को सेलेक्ट कर सकते हैं। हम यहाँ पे सेलेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करके अपने Aadhar Card को ही यहाँ पे भी सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद proof of date of birth में भी आप अपने Aadhar Card को ही सेलेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन है यहाँ पे डिक्लेरेशन का। डिक्लेरेशन में आपका नेम आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। उसके बाद आपको सेलेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करके हिमसेल्फ हरसेल्फ को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद जो भी आपका प्लेस है वो प्लेस आप यहाँ पे एंटर करेंगे और नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे। दोस्तों अब यहाँ पे आपको अपना फोटो एंड सिग्नेचर अपलोड करना है। तो जो भी फोटो एंड सिग्नेचर आप यहाँ पे अपलोड करेंगे वही फोटो एंड सिग्नेचर आपके पैन कार्ड पे प्रिंट होकर आपके घर तक आपको मिलेगा। तो दोस्तों आपको अपना फोटोग्राफ यहाँ पे जो भी आपको अपलोड करना है उसका फॉर्मेट आप यहाँ पे देख सकते हैं, वो जेपीईजी फॉर्मेट में होना चाहिए और उसका डायमेंशन एंड कलर क्या होना चाहिए वो आप देख सकते हैं। एंड उसके जो मैक्सिमम फाइल साइज है वो फिफ्टी के बी का होना चाहिए। एंड उसी के साथ यहाँ पे जो आप सिग्नेचर अपलोड करेंगे उसका भी यहाँ पे मैक्सिमम फाइल साइज फिफ्टी के बी का होना चाहिए और फॉर्मेट जेपीईजी फॉर्मेट में होना चाहिए। तो दोस्तों आपको यहाँ पे अपने फोटोग्राफ को अपलोड करने के लिए प्लस आइकन पे क्लिक करना है, अपने फोटोग्राफ को सेलेक्ट कर लेना है, ओपन के ऑप्शन पे क्लिक करना है और अपलोड के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो सक्सेसफुली आपका फोटोग्राफ यहाँ पे अपलोड हो जाएगा। उसी तरीके से आपको अपने सिग्नेचर को अपलोड करना है, प्लस आइकन पे क्लिक करेंगे, अपने सिग्नेचर की फोटोग्राफ को आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे और ओपन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि आपको व्हाइट पेज पे ब्लू पेन से अपने सिग्नेचर कर लेने हैं एंड उसके बाद उसकी एक फोटो क्लिक कर लेनी है और उसका जो फाइल साइज है वो आपको फिफ्टी के बी से कम का कर लेना है। कैसे आप अपने फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर का फाइल साइज जो है वो कम कर सकते हैं और और उसका आपको डायमेंशन फॉर्मेट कैसे सेट करना है उसके लिए अगर आप डिटेल में जाना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप देख सकते हैं। तो दोस्तों हमने यहाँ पे अपने सिग्नेचर की फोटोग्राफ को सेलेक्ट कर लिया है। अब हम अपलोड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो हमारे सिग्नेचर भी यहाँ पे अपलोड हो चुके हैं। अब यहाँ पे आपको नीचे ऑप्शन मिलेगा अपलोड सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स। तो यहाँ पे आपको एक सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट को अपलोड करना है। जैसा कि दोस्तों हम यहाँ पे अपने Aadhar Card को अपलोड करने वाले हैं तो यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट का एक्सेप्टेड फॉर्मेट देखने को मिल जाएगा, जो कि है यहाँ पे पीडीएफ फॉर्मेट में होना चाहिए और उसका मैक्सिमम फाइल साइज जो है वो थ्री हंड्रेड के बी का होना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पे आपको अपने सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट को अपलोड करने के लिए प्लस आइकन पे क्लिक करना है। उसके बाद अपने Aadhar Card को सेलेक्ट कर लेना है और ओपन के ऑप्शन पे क्लिक करना है।
और यहाँ पे हमारे आधार कार्ड की पीडीएफ फाइल यहाँ पे सिलेक्टेड हो चुकी है। अब हमें अपलोड के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो हमारा आधार कार्ड यहाँ पे सक्सेसफुली अपलोड हो चुका है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमें रिमूव का ऑप्शन मिल रहा है, तो इसका मतलब हमारा आधार कार्ड यहाँ पे डॉक्यूमेंट जो है वो अपलोड हो चुका है। अब आपको सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपका एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पे सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है। अब आपको यहाँ पे अपनी डिटेल्स को कंफर्म करना है। डिटेल्स कंफर्म करने के लिए सबसे पहले आपको ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे आपको अपने आधार कार्ड के फर्स्ट के 8 डिजिट्स एंटर करने हैं। उसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करते जाना है और अपनी डिटेल्स को यहाँ पे आपको चेक करते जाना है। अगर आपको कोई भी मिस्टेक देखने को मिलती है तो उसे आप एडिट कर सकते हैं, उसे आप फिर से चेंज कर सकते हैं। अगर आपकी सारी डिटेल्स सही हैं तो अब आपको प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो आपके सामने नेक्स्ट पेज ओपन होगा मोड ऑफ पेमेंट का। यहाँ पे आपको ऑप्शंस मिल जाते हैं online payment through Paytm, online payment through bill desk. तो किसी भी एक पेमेंट ऑप्शन को आप सेलेक्ट कर सकते हैं। हम यहाँ पे ऑनलाइन पेमेंट थ्रू पेटीएम को सेलेक्ट कर लेंगे। तो नीचे हमें पेमेंट चार्जेस इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाएगा कि हमें यहाँ पे कितनी पेमेंट करनी है। यहाँ पे हमें 106.90 यानी कि 107 रुपीज़ की पेमेंट करनी है, जो कि इंक्लूडिंग जीएसटी है। अब आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ आपको टर्म्स ऑफ सर्विसेज में नीचे कंसेंट दे देना है इस बॉक्स को टिक करके और प्रोसीड टू पेमेंट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन होगा कंफर्म पेमेंट का। नीचे आपको पे कंफर्म के ऑप्शन पे क्लिक करना है और आप रिडायरेक्ट हो जाएंगे पेमेंट पेज पे। यहाँ पे जो है आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा क्यूआर कोड का, जिससे कि स्कैन करके आप पेमेंट कर सकते हैं। नीचे भी आपको अदर पेमेंट ऑप्शंस में prepaid debit card, credit card का ऑप्शन मिल जाता है। यूपीआई से आप पेमेंट कर सकते हैं, नेट बैंकिंग के थ्रू आप पेमेंट कर सकते हैं। पेमेंट कंप्लीट होने के बाद यहाँ पे आपको पेमेंट रिसिप्ट देखने को मिल जाएगी, उसमें आपको ट्रांजैक्शन स्टेटस देखने को मिल जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल। तो नीचे आपको यहाँ पे कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट ऑप्शन आपके सामने आएगा आधार ऑथेंटिकेशन का। यहाँ पे आपको अपना आधार ऑथेंटिकेशन कंप्लीट करना है। उसके लिए आप नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पे आपको इस बॉक्स को टिक करना है और यहाँ पे आपको ऑथेंटिकेट एंड कंटिन्यू का ऑप्शन मिलेगा। दोस्तों यहाँ पे आपको कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक नहीं करना है, आपको ऑथेंटिकेट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन होगा, आपको कंटिन्यू विद ई केवाईसी के ऑप्शन पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पेज पे आपको ओटीपी वेरिफिकेशन का ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पे आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी गया होगा, जो भी आपके आधार कार्ड से लिंक्ड होगा मोबाइल नंबर, उस पे एक ओटीपी गया होगा, वो ओटीपी आप यहाँ पे एंटर करेंगे। उसके बाद सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन होगा, कंटिन्यू विद ई साइन, यहाँ पे आपको इस पे क्लिक करना है। तो आप NSDL e government protein team के पेज पे पहुंच जाएंगे। दोस्तों यहाँ पे जो है आपको अपना ई साइन कंप्लीट करने के लिए सबसे पहले आपको अपनी वर्चुअल आईडी या फिर आधार नंबर एंटर करना है। हम यहाँ पे अपना आधार नंबर एंटर करेंगे और ऊपर आपको इस बॉक्स को टिक कर देना है और सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो आपके आधार कार्ड के साथ रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी आप यहाँ पे एंटर करेंगे।
और वेरीफाई ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो सक्सेसफुली आपका यहाँ पे पैन एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे आपने Pan Card के लिए अप्लाई कर दिया है। आपको यहाँ पे पीडीएफ भी डाउनलोड करने के लिए मिल जाती है। आप डाउनलोड पीडीएफ के ऑप्शन पे क्लिक करके इसे डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे जो है आप जैसे ही इस पीडीएफ को ओपन करेंगे डाउनलोड करने के बाद, तो यहाँ पे आपसे एक पासवर्ड पूछा जाएगा। तो पासवर्ड दोस्तों आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ एंटर कर देनी है। सबसे पहले डेट, मंथ, ईयर, इस तरीके से जो है आप अपना पासवर्ड एंटर करेंगे तो आपकी ये पीडीएफ फाइल यहाँ पे ओपन हो जाएगी। जो आपने अपने Pan Card के लिए अप्लाई किया है वो यहाँ पे आपको पीडीएफ फाइल देखने को मिल जाती है। दोस्तों इस तरीके से 2024 में आप अपने एक नए Pan Card के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जो कि 15 डेज के अंदर आपके घर तक पोस्टमैन के थ्रू आपको मिल जाएगा। I hope कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिएगा ताकि आगे भी आपको हमारे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलते रहे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.